तो आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel study zone पर। दोस्तों, नीट से जुड़ी हुई दो बहुत ही बड़ी बिगेस्ट अपडेट निकल कर आ रही है और साथ ही दोस्तों यूजी की REGISTRATION को लेकर यहाँ पर एक बहुत ही बड़ी अपडेट है। फाइनली यह कंफर्म हो चुका है कि जो नीट यूजी की REGISTRATION है वो एनटीए द्वारा कब से स्टार्ट की जाएगी। दोनों ही अपडेट आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए दोस्तों नीट यूजी के जितने भी एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए यहाँ पर एक बहुत ही बड़ा चेंजेस देखने को मिलेगा। पर दोस्तों चेंजेस किस चीज़ को लेकर मिलेगा वो मैं आप सभी को बताने वाला हूँ, क्योंकि यहाँ पर चेंजेस ना एप्लीकेशन को लेकर है, ना आपकी सिलेबस को लेकर है, ना एग्ज़ाम पैटर्न को लेकर है। पर दोस्तों जो चेंजेस यहाँ किया जा रहा है, अगर वो चेंजेस सक्सेसफुली हो जाता है तो नीट के जितने भी एस्पिरेंट्स हैं और उन्हें जिन जिन दिक्कतों का सामना करना पड़ा है एनटीए द्वारा, वह सारी परेशानियाँ यहाँ पर ख़त्म होने वाली हैं और उम्मीदवारों को एक बहुत ही बड़ी राहत मिलेगी एनटीए से। दोस्तों वो क्या है उसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन मैं आप सभी को देने वाला हूँ। और दोस्तों यूजी के REGISTRATION के लिए आप सभी के लिए बहुत ही अहम जो है अपडेट आ रही है कि REGISTRATION कब से स्टार्ट होंगे। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर जो अपडेट निकल कर आई है, जिसमें कि आप देख सकते हैं कि यह जो अपडेट है यानी कि नेशनल जो है यहाँ पर जो है नीट यूजी एग्ज़ाम से जुड़ी हुई है। और यह अपडेट इसलिए दोस्तों काफ़ी ज़्यादा अहम है क्योंकि यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है एनएमसी द्वारा यहाँ पर जो है प्रपोजल दिया गया है कि जो नीट की एग्ज़ाम है, यानी कि अब नीट की जो भी एग्ज़ाम होगी, चाहे वो यूजी की हो चाहे वो यहाँ पर पीजी की हो, इन सभी की जो एग्ज़ामें हैं अब वो यहाँ पर एनएमसी कराने की यहाँ पर जो है बात हो रही है। अगर दोस्तों ये प्रपोजल पूरे तरह से सक्सेसफुल हो गया तो उम्मीदवारों को एक बहुत ही बड़ी राहत मिलेगी, क्योंकि एनटीए के अंदर एग्ज़ाम कंडक्टिंग कराने के अंदर उम्मीदवारों को काफ़ी ज़्यादा जो है दिक्कतों और यहाँ पर जो है कोर्ट केस के अंदर उम्मीदवारों को काफ़ी ज़्यादा जो है घेराव किया जाता था और जिसको लेकर उम्मीदवार की जो स्टडी में काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें आती थी। अगर दोस्तों एनएमसी द्वारा यह अब भार उठा लिया गया इसकी एग्ज़ाम कंडक्टिंग को लेकर, तो उम्मीदवारों को एक बहुत ही बड़ा राहत मिलने वाला है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि यूजी एग्ज़ाम को लेकर क्या, यूजी की REGISTRATION को लेकर क्या अपडेट आ रहा है, क्योंकि दोस्तों नीट यूजी की REGISTRATION डेट को लेकर यह बताया जा रहा है कि जो आप सभी की REGISTRATION है वो यहाँ पर 5 मार्च से जो है स्टार्ट होने की पूरी संभावना बताई जा रही है। और एनटीए के सोर्सों के माने तो यह बताया जा रहा है कि 5 तारीख के अंडर जो है एनटीए द्वारा आप सभी की जो REGISTRATION डेट है, जो REGISTRATION विंडो है, वो यहाँ पर ओपन कर दिया जाएगा। तो इसके लिए जो और अपडेट आएगी सबसे पहले दोस्तों आप सभी को शेयर किया जाएगा। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।